Hello friends, आज हम पढ़ने वाले हैं Nios Class 10th Hindi के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद सॉल्यूशन के साथ। जिस फॉर्मेट में मैं आपको बताऊंगी उसी फॉर्मेट में आपके ये एग्जाम में आएंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम अपना फर्स्ट क्वेश्चन। जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो एमसीक्यू क्वेश्चन है जो हमारे वन मार्क्स के आएंगे। तो देखते हैं हम अपना फर्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर के रूप में दिए गए विकल्प में से सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प छांटकर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए। जो हमारी ऑप्शन वाले क्वेश्चन है इसमें से है जो हमारा राइट आंसर है वो हमें अपने आंसर शीट के अंदर लिखना है। तो देखते हैं हमारा फर्स्ट जो है, रहीम के अनुसार कोयल किस ऋतु में मौन साध लेती है? मौन साधने का मतलब होता है वो कोयल कब चुप हो जाती है। तो जो रहीम ने बताया है कि जो कोयल है वो एक मीठी आवाज़ और स्वर में बोलने वाली पक्षी है, तो वो कब मौन साध लेती है? तो हमारे जो ऑप्शन है वो है ग्रीष्म ऋतु में, बसंत ऋतु में, शरद ऋतु में या वर्षा ऋतु में। तो इसका राइट आंसर है हमारा वर्षा ऋतु के अंदर। वो वर्षा ऋतु के अंदर क्यों मौन साध लेती है? क्योंकि जब बरसात होती है तो काफ़ी सारे मेंढक एक साथ इकट्ठे हो जाते हैं, वो बाहर आ जाते हैं। जो उनकी जो टरटर की आवाज़ होती है वो काफ़ी ऊंची हो जाती है और जो कोयल की जो एक मीठी सी आवाज़ है वो कहीं दब जाती है, जिसकी वजह से वो दबने के कारण उसे कवि ने मतलब रहीम ने उसे एक ज्ञानी व्यक्ति के रूप में दर्शाया है और जो मेंढक है उसे एक अज्ञानी व्यक्ति के रूप में दर्शाया है। जब कोई भी अज्ञानी व्यक्ति जब बोलता है, जो ज्ञानी व्यक्ति वो अपने आप चुप हो जाता है, वो मौन साध लेता है। ठीक है, तो हम अपना अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो, हमारा नेक्स्ट है चंद्र ग्रहणा से लौटती बेर कविता में देह की पतली कमर की लचीली कौन है? क्या वो लड़की है, क्या वो सरसों है, क्या वो अलसी है या वो मछली है? तो इसका राइट आंसर हमारा अलसी। अलसी क्यों है? अलसी एक छोटा सा पौधा होता है जो काफ़ी पतला और लचीला होता है, तो इसलिए उसका मानवीकरण करके कवि ने इसको बताया वो एक देह की पतली और कमर की लचीली है। तो हमारा नेक्स्ट क्या है, कवि ने जागने का अनुरोध सूर्य, पवन और पक्षी से किया है क्योंकि वह क्योंकि वह सुंदर हैं, क्रियाशील हैं, प्रगतिशील हैं या अनुभावी हैं। तो इसका राइट आंसर हमारा क्या है, क्योंकि वह क्रियाशील है। क्रियाशील क्यों है? जैसे पवन हो गया या सूर्य हो गया या पंछी हो गया, वो क्रियाशील क्यों है? क्योंकि वो हमेशा क्रिया करते रहते हैं। जैसे सूर्य हमेशा हमें रोशनी देता है, कभी ऐसा होता है कि कभी वो हमें रोशनी नहीं देता है, हमेशा वो रोशनी देता है। हवा हमेशा चलती है, चाहे धीमी चले या तेज चले, है ना, हमेशा चलती रहती है। ऐसी पक्षी क्या हमेशा आसमान में उड़ते रहते हैं अपनी खाने की तलाश में, वो कभी एक जगह बैठते नहीं, ठहरते नहीं है, तो वो अपनी क्रियाशील की प्रगति वो चलाते रहते हैं, तो इसलिए वो क्रियाशील हैं। इसलिए कवि ने उसे जो आलस्य से भरे लोग हैं उन्हें जगाने का अनुरोध किया है, सूर्य से, पवन से और पक्षी से। अब हमारा नेक्स्ट क्या है, बूढ़ी पृथ्वी का दुख। कविता में पेड़ों के हजारों हजार हाथ से हाथों से हिलने से क्या अभिप्राय है? रक्षा के गुहार लगाना, खुशी से झूम उठना, तूफान से कांपना, हवा से थिरथिराना। तो इसका राइट आंसर हमारा क्या है, रक्षा की गुहार लगाना। गुहार लगाने का मतलब क्या होता है, पुकारना, मदद के लिए पुकारना। तो इसने मतलब कि पेड़ों को जो हजारों हजार हाथ हिलने से ये अभिप्राय है, जैसे कि आपको या हमें कोई भी कभी मारता है या कोई भी कोई अत्याचार करता है, हम अपनी हेल्प के लिए या किसी मदद के लिए हम पुकारते हैं किसी और को। उसी प्रकार जैसे पेड़ों को जब काट दिया जाता है, जब उन्हें काटा जाता है किसी चीज़ से, तो उनको भी दर्द होता है। उनमें मतलब कि कवित्री ने इसका मानवीकरण अलंकार किया है, तो उन्हें दर्द होता है, इसलिए उन्होंने क्या अपने हजारों हजार हाथ हिला के पुकार गुहार लगा रहे हैं कि मुझे बचाओ, हमें मत काटो। अब हमारा नेक्स्ट क्या है, इसी जगह कविता में श्रिप किसे बताया गया है? तो श्रिप का मतलब क्या होता है, तेज, तेज मतलब तेज गति से, रफ्तार से चलना। तो इसका क्या है, क्या ये ऑप्शन है इसका फर्स्ट कि जो घबरा कर भागते हैं, जो तेज रफ्तार से चलते हैं, जो अवसर को नहीं चूकते हैं, जो क्षण भर को सजग रहते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या है हमारा, इसका राइट आंसर हमारा ये नहीं है, इसका राइट आंसर है जो जो अवसर को नहीं चूकते हैं, मतलब जो हमेशा ये आ, कभी आलस से भरकर या बैठते शांत नहीं बैठते, वो हमेशा किसी ना किसी काम में वो लगे रहते हैं ताकि कोई भी लक्ष्य ऐसा हो जिसको वो प्राप्ति कर सके। तो वो इसका राइट आंसर हमारा यहाँ पे गलत हो गया प्रिंटिंग में, तो इसका राइट आंसर आंसर है हमारा जो अवसर को नहीं चूकते हैं। क्षण भर वाला इसलिए नहीं है, क्षण का मतलब होता है किसी एक क्षण के लिए वो मतलब सजग हो जाए या अलर्ट हो जाए, तो उससे भी काम नहीं चलेगा ना। हमेशा व्यक्ति को क्या तंदुरुस्त और चुस्त रहना चाहिए, हमेशा अपने लक्ष्य के लिए फोकस रहने चाहिए। वो कभी भी मतलब आलस्य से भरकर या कभी भी भाग्य के भरोसे होकर मतलब हमें किसी चीज़ की प्राप्ति हो जाएगी ऐसा नहीं सोचना चाहिए। अब हमारा स्टार्ट होता है प्रश्न सेकंड, दूसरा स्टार्ट होता है। तो इसके इसमें भी क्या है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर 15 से 20 शब्दों में लिखने हैं। तो इसका फर्स्ट हमारा है, उनको प्रणाम कविता का जो मूल भाव है क्या है? इसका आंसर ये है, उनको प्रणाम कविता का मूल भाव यह है कि हमें उनको भी प्रणाम करना चाहिए जो अपने लक्ष्यों की पूर्ति के लिए प्रयत्न करते हैं। प्रयत्न मतलब कोई भी प्रयास करते हैं या परंतु साधनों की कमी के कारण अपने लक्ष्यों को पूरा नहीं कर पाते हैं। जैसे कि कोई भी व्यक्ति अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए कोई काम कर, जैसे टीचर बनने के लिए पहले पढ़ना पड़ता है, तो अगर हर कोई तो टीचर नहीं बन जाता, कोई उस चीज़ में सफल हो पाता है ना, लेकिन कवि ने उनको प्रणाम के लिए बोला है जो सफल नहीं हो पाते हैं किसी कारणवश या संसाधन की कमी के कारण या किसी भी किस्मत के कारण अगर वो पीछे रह जाते हैं, लेकिन उन्होंने प्रयास तो किया है, तो उनको भी हमें प्रणाम करना चाहिए। ये नहीं जो सिर्फ जीत चुके हैं, जिन्हें सफलता मिल चुकी है, उन्हें ही हम, उनकी हमें वाहवाही या उनको प्रणाम करना चाहिए, हमें उनको भी प्रणाम करना चाहिए जो जिसने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए क्या करा है, प्रयत्न, प्रयत्न यानी प्रयास करा है। अब नेक्स्ट हमारा क्या है, अंबर पंघट में डूब रही है तारा घट उषा नगरी। इसके अंदर इस पंक्ति में हमें क्या बताना है, इस पंक्ति में हमें अलंकार बताना है। तो इसमें अलंकार हमारा है रूपक अलंकार। तो रूपक अलंकार क्यों है, जैसे मैं रूपक अलंकार बता देती हूँ आपको क्या होता है। रूपक अलंकार वो होता है जब उपमा और उपमेय जब एक जैसे एक, जिसमें कोई भेद नहीं रहता है, जब वो एक हो जाते हैं वहां पे हमारा क्या लगता है, रूपक अलंकार। जैसे कि कोई भी अगर यहाँ पे पंघट को, जो हमारा पंघट को अगर अंबर की तरह दिखाया जाता, जैसे अंबर, अंबर है हमारा, जैसे आसमान है, आसमान को पंघट दिखाया जाता तो वहां पे हमारा मानवीय अलंकार होता। लेकिन यहाँ पे पंघट को ही, पंघट को क्या बताया, आसमान बताया है, तो इस वजह से हमारा क्या आया है यहाँ पे, रूपक अलंकार आया है। जब उपमेय और उपमेय एक हो जाते हैं उसमें कोई भेद नहीं रहता है, वहां पे क्या लगता है हमारा रूपक अलंकार लगता है। सो, हमारा थर्ड क्या है, गुरु कुम्हार शिष्य कुंभ है, गड़ी गड़ी कड़े खोट। इसका, इस क्वेश्चन का हमें आदर्श रूप बताना है। तो जैसे कि जो पंक्ति है उसका आदर्श रूप क्या है, आ, कुम्हार जो है गड़ी गड़ी मतलब गुरु कुम्हार, जो गुरु है को कुम्हार के रूप में दिखाया गया है। जिस प्रकार एक कुम्हार अपने घड़े को एक सुंदर बना आकार देता है, कैसे देता है, पहले मिट्टी वो थेपता है वो ऊपर से, मतलब उसको ऊपर से तब थप थेप थेप के उसे सुंदर आकार देता है। अगर उसको कोई कण आ जाता है, कोई भी पत्थर का कण होता है, उसे वो निकाल के फेंक देता है, उसे एक सुंदर और आकर्षित रूप दे देता है जिससे सब अट्रैक्टिव होते हैं उससे, उसे देख के। उसी प्रकार जैसे कि एक गुरु होता है वो अपने शिष्य को ऊपर से तो क्रोधित करता है, मतलब कि उसे डांटता है कि तुम ऐसा मत करो, बहुत स्ट्रिक्ट रहता है उसके साथ, लेकिन वो अंदर से उसे काफ़ी स्नेह देता है ताकि वो अपनी सफलता को प्राप्त कर सके और वो आगे निकल सके और उसे समाज में ऊंचा सम्मान मिले। तो इसका हम एक बार आंसर पढ़ लेते हैं हम।
तो क्या लिखा है यहाँ पे, गुरु और शिष्य का आदर्श रूप, रूप यह है कि जिस प्रकार एक कुम्हार अपने घड़े को ऊपर से मार मार कर हल्के हाथों से थीपना, मार मार कर यानी हल्के हाथों से उसे थीपता है, कर उसे सुंदर और दोष रहित, दोष रहित यानी अगर उसके अंदर मिट्टी के अंदर या घड़े के अंदर जब वो बना रहा है उसको, तो उसके अंदर कोई भी छोटे छोटे कण आ जाते हैं ना, उसको निकाल के वो फेंक देता है बाहर, ताकि वो एक सुंदर और मतलब कि कण से रहित बन जाए, तो वो दोष रहित बना देता है। उसी प्रकार गुरु भी भीतर ही भीतर, भीतर ही भीतर यानी अंदर ही अंदर अपने शिष्य को स्नेह, स्नेह यानी प्रेम, प्रेम, प्रेम देता है और बाहर से कठोरता पूर्वक व्यवहार करता है और उसे एक बेहतर इंसान बनाता है। हर टीचर अपने शिष्य को डांटता है, अपने स्टूडेंट को डांटता है ताकि वो एक अच्छा और, अ, सफल इंसान बन सके। ठीक है, नेक्स्ट हमारा क्या है, विविध सुमनों की एक माला। सुमनों यानी फूल, सुमन यानी क्या होता है, फूल। आह्वान कविता की इस पंक्ति से कवि का आ, क्या आशय है, क्या तात्पर्य है? तो जो विविध यानी, विविध यानी बहुत सारे, विविध सुमन, सुमन यानी फूल, विविध यानी अलग अलग फूलों की एक माला, आह्वान कविता का इस पंक्ति से क्या मतलब है, क्या तात्पर्य है? जब आह्वान कविता में क्या बताया गया है, जैसे कि भारत में काफ़ी अलग अलग संप्रदाय के लोग रहते हैं, संप्रदाय यानी अलग अलग धर्मों के लोग रहते हैं, कि वो एकजुट अगर हो जाएंगे तो वो किसी भी चुनौती का आसानी से सामना कर सकते हैं। उसी प्रकार जैसे एक फूल की माला जो होगी वो इतनी सुंदर नहीं लगेगी हमें, जिस जगह विविध यानी अलग अलग फूलों की माला, रंग बिरंगे फूल कलर की जो अगर हम माला बनाते हैं तो वो काफ़ी सुंदर लगेगी देखने में। तो इसका आंसर हम पढ़ते हैं कैसे आपको लिखना है। क्या लिखा है यहाँ पे, विविध सुमनों की एक माला, इस पंक्ति से कवि का यह तात्पर्य है जिस प्रकार अलग अलग, वही विविध यानी अलग अलग, अलग अलग फूलों को मिलाकर एक सुंदर, जब अलग अलग रंगों के जब एक साथ फूल की हम माला बनाएंगे तो काफ़ी सुंदर लगेगी, वो सुंदर और अच्छी माला बनाई जा सकती है। उसी प्रकार भारतवासी एकता का सूत्र, एकता यानी एक होकर, एकत्रित होकर, एकता के सूत्र में बंध कर हर चुनौती का सामना कर सकते हैं। मतलब उन्हें कोई हरा नहीं सकता, अगर वो सारे संप्रदाय को छोड़कर एकजुट हो जाएं तो उन्हें कोई हरा नहीं सकता, वो हर चुनौती का सामना कर सकते हैं। अब नेक्स्ट क्या है हमारा, चंद्र ग्रहणा से लौटती बेर कविता में कवि ने चने को गुलाबी मुरेठा बांधे हुए बांधे बैठा हुआ क्यों कहा है? मुरेठा यानी पगड़ी, जैसे एक दूल्हे को आपने देखा होगा वो पगड़ी पहन के रहता है, तो वही मुरेठे का मतलब क्या है, पगड़ी पहने हुए क्यों कहा है। जब चने का फूल आपने देखा हो कभी, तो उसके जब वो बड़ा हो जाता है चने का फूल, तो उसके अंदर एक गुलाबी रंग के फूल आ जाते हैं छोटे छोटे, तो इसीलिए उसने मतलब कवि ने यहाँ पे चने को एक मानवीकरण अलंकार का रूप दिया है, वहाँ पे चने को एक दूल्हे का रूप बताया है। चंद्र ग्रहणा से लौटती हुई कविता में कवि ने चने को गुलाबी मुरेठा, मुरेठा यानी पगड़ी बांधे हुए इसलिए दिखाया है क्योंकि चना, चने का पौधा अभी छोटा है और उसके पौधे में गुलाबी रंग के फूल आ गए हैं। कवि ने चने का मानवीकरण अलंकार किया। मानवीकरण अलंकार का मतलब क्या होता है? जब किसी भी प्राकृतिक चीज को मानव के रूप में दिखाया जाता है वहां पे क्या लगता है हमारा मानवीयकरण अलंकार करके उसका एक सजे हुए दूल्हे के रूप में दर्शाया है, अपने सिर पर पगड़ी बांधे हुए। जब दूल्हा दूल्हा बनता है तो उसके सर के ऊपर एक पगड़ी रखी जाती है, जब भी तो वो दूल्हा लगता है, तो उसी को चने को वहां पे कवि ने क्या बताया, एक दूल्हे का रूप दिया है मानवीयकरण अलंकार करके। नेक्स्ट क्या है हमारा, बूढ़ी पृथ्वी का दुख। कविता के आधार पर प्रकृति के प्रति मनुष्य के किन्हीं दो कर्तव्यों को बताने हैं। पूरी पृथ्वी का एक जो हमारा वो चैप्टर है उसके अंदर हमें प्रकृति के साथ क्या क्या हास हो रहा है वो चीज़ बताया गया है। तो हमें इस क्वेश्चन में बताना है कि हमारे क्या कर्तव्य है प्रकृति को लेके। तो हमारा फर्स्ट कर्तव्य क्या है कि मनुष्य को अपने जीवन की सरलता के लिए आसपास के प्राकृतिक संसाधनों का नुकसान नुकसान नहीं करना चाहिए। जो भी प्राकृतिक साधन है हमारे, उसका हमें अपनी, अपने लिए मतलब को अपने जीवन को सरल बनाने के लिए हमें हास नहीं करना चाहिए। पेड़ों को हम काट देते हैं, वो उसको काट के हम अपना वहाँ घर बना लेते हैं, कोई फैक्ट्री बना देती है सरकार वहाँ पे। तो अगर हम काट भी रहे हैं तो उसकी जगह हमने एक पेड़ काटा काटा है तो हमें वहाँ पे दस पेड़ लगाने चाहिए कहीं और, ताकि प्रकृति का हमारा हास ना हो। तो वही हमें ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने चाहिए और अपनी जैसे पानी नहीं बहाना चाहिए, कोई भी मतलब प्रकृति की जो भी संसाधन है उसका हमें नुकसान नहीं करना चाहिए। थर्ड क्वेश्चन है हमारा क्या, निम्नलिखित काव्यांश, ये हमारे काव्यांश है, उसकी हमें क्या करनी है, इसकी काव्यांश के किस पार्ट से लिया गया है, इसके लिए कवि, इसके कवि का क्या नाम है, करते हुए काव्यांश का काव्य सौंदर्य करना है। ये जो हमें ये पंक्तियां दी गई हैं यहाँ से यहाँ तक, उसका हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें काव्य सौंदर्य करना है। तो काव्य सौंदर्य में टू पार्ट्स में बांटा जाता है, एक होता है हमारा भाव सौंदर्य, एक होता है हमारा शिल्प सौंदर्य। ठीक है, तो हमें भाव सौंदर्य के अंदर क्या बताना होता है, जो ये हमारी पंक्तियां दी गई, जो काव्यांश है, जो हमारी ये पंक्तियां उठाई गई हैं, उसका हमें अर्थ बताना, जो उसका भाव निकला है ना, वो भाव बताना होता है। और शिल्प सौंदर्य के अंदर जैसे कि हमारे किस इस लाइनों के अंदर कोई अलंकार आया हो, उस किस पार्ट से लिया गया है, मतलब किस काव्यांश से लिया गया है, उस कौन, उसका कौन रचयिता है, वो सब बताना होता है उसके अंदर।
तो पहले हम ये लाइंस पढ़ते हैं जो काव्यांश लिए गए हैं हमारे। लिखा है, जो लोग पीछे थे तुम्हारे बढ़ गए हैं बढ़ रहे हैं, पीछे पड़े तुम देव के सिर दोष अपना मढ़ रहे, पर करम तेल बिना कभी विधि दीप जल सकता नहीं। ठीक है, है देव क्या सांचे बिना कुछ आप ढल सकता नहीं। इसमें कवि ने क्या कहा है कि कवि ने एक भारतवर्ष को लिया है, मतलब एक देश, एक भारत रखा है, एक पश्चिमी देश जैसे अमेरिका हो गया, कोई भी जो पश्चिम के देश हैं उनको बताया है कि जैसे कि जब हम आज़ादी का टाइम था, हम काफ़ी उस समय हमारे पास काफ़ी अमीर थे, हमारे पास इतनी हमारी अर्थव्यवस्था काफ़ी ऊपर थी, लेकिन यहाँ के लोग अंधविश्वास और मतलब कि आलस्य से भरकर वो बैठ चुके हैं यहाँ पे, वो वो कर्म करने को तैयार ही नहीं है। लेकिन जो हमारे पश्चिम के जो लोग हैं वो काफ़ी कर क्रियाशील हैं, वो कर्म करते हैं, इस वजह से वो हमारे से पीछे होते हुए भी क्या हो गए, वो आगे बढ़ चुके हैं। तो यहाँ पे कवि ने क्या कहा, जो लोग पीछे थे तुम्हारे बढ़ गए हैं, बढ़ रहे हैं, जो पीछे थे वो बढ़ गए हैं और बढ़ ही रहे हैं। भारतवासियों को लोग क्या बताया, वो अपने भाग्य के सहारे बैठे हुए हैं कि भाग्य कोई ऐसा चमत्कार करेगा हमारा, कुछ ऐसा करिश्मा हो जाएगा जिससे हम आगे निकल जाएंगे और हमें सफलता मिल जाएगी। तो लेकिन ऐसा तो कभी नहीं होता ना कि हम बैठे बैठे हमारे सामने हमारे खाना रखा हो, उसका रोटी का निवाला लुकमा हमारे मुंह में आ जाए, हमें उसके लिए उठना पड़ेगा। उसी प्रकार अगर दीपक सामने रखा है, उसके अंदर तेल डालकर, अगर उसके अंदर दीपक के अंदर कोई बत्ती डली हुई है, वो अपने आप तो नहीं जल सकती, उसके अंदर तेल डालना पड़ेगा, उसके अंदर आग लगा के उस दीपक को जलाना पड़ेगा। तो क्रिया कर रहे हैं ना हम, ऐसी कोई मूर्ति अपने आप तैयार नहीं हो जाती है। उसके लिए क्या करते हैं, पहले उसे हमें एक सांचा, सांचा यानी एक आकार देना होता है। ठीक है, क्या बिना सांचे के अपने आप ढल सकती है मूर्ति? नहीं, क्योंकि अगर कोई भी मूर्ति जब मूर्तिकार बनाता है तो उसको पहले आकार देता है, कोई एक पहले एक ढांचा तैयार कर लेता है, उस फिर उसके बाद वो मूर्ति बनाता है। इसलिए हर चीज़ के लिए क्या करना पड़ता है, एक कर्म, एक क्रिया करनी पड़ती है। तो बिना क्रिया के कोई कार्य नहीं हो सकता है। तो इसका हम पहले काव्य सौंदर्य करेंगे, मतलब भाव सौंदर्य करेंगे। तो भाव सौंदर्य, यहाँ पे भाव सौंदर्य में क्या लिखा है, पहले भाव सौंदर्य लिख के ऐसे आपको ऐसे ही आपको आंसर शीट में लिखना होगा। तो ये लिखना है यहाँ पे, कवि ने इन पंक्तियों में हताश और निराश बैठे, हताश और निराश बैठे लोगों को कर्म करने पर बल दिया है। जो हताश और निराश यानी मतलब कि जो निराश होकर बैठ गए हैं, उनको कोई सफलता नहीं, वो बैठ गए हैं कि भाग्य कुछ ऐसा चमत्कार करेगा और हमें सफलता मिल जाएगी, हमारा खूब सारा पैसा आ जाएगा, ऐसा कभी नहीं हो सकता। उनके लिए उन्हें क्या करना पड़ेगा, उसके लिए उन्हें कर्म करना पड़ेगा। किस पे बल दिया है कवि ने? कर्म पर, कर्म करने पर बल दिया है। वह कहता है जो लोग तुमसे पीछे थे वे आगे बढ़ गए हैं। तुमसे कौन पीछे थे? हमसे हमसे पश्चिमी लोग जो थे, पश्चिमी देश के जो लोग थे वो काफी पीछे थे, लेकिन अब वो क्या हो गया, वो आगे बढ़ गए हैं कर्म कर करके, और आगे ही बढ़ रहे हैं।
पश्चिमी देश के लोग हैं वो। और हम बिना कर्म परिश्रम, ना हम कर्म कर रहे हैं ना हम परिश्रम कर रहे हैं, हम सोच रहे हैं आगे बढ़ने की सोच रहे हैं। बिना कर्म और बिना परिश्रम के हम क्या सोचते हैं, आगे बढ़ जाएं, जैसे कि बिना एग्जाम दिए हम आगे क्लास में बढ़ जाएं सोच रहे हैं। और सफलता ना मिलने पर सारा दोष अपने भाग्य को दे देते हैं। जब हमें उसका, हम बैठे बैठे कोई हमसे कुछ हो नहीं रहा, कुछ हमें अच्छा सफलता नहीं मिल रही है, हम दोष किसको दे देते हैं, अपने भाग्य को देते हैं। ये तो किस्मत में लिखा था, ये हो गया। लेकिन ऐसा होता नहीं है कि जब तक हम कोई अपना कर्म नहीं करेंगे, हम अपना एफर्ट नहीं लगाएंगे, हमें कुछ प्राप्त नहीं हो सकता। हमें उसके लिए क्या करना पड़ता है, परिश्रम करना पड़ता है कोई भी लक्ष्य की प्राप्ति के लिए, ठीक है। और हम सारा दोष भाग्य पर डाल देते हैं। कभी उदाहरण देते हैं, दो उदाहरण दिया उसने, एक तेल का और एक मूर्ति का। देता है, क्या देता है वो, कर्म रूपी तेल बिना दीपक रूपी भाग्य जल सकता नहीं। कर्म को उसने क्या बताया है, तेल बताया है। जो हम कर्म कर रहे हैं वो तेल बताया है। जैसे दीपक रखा है, उसके बिन, ते, बिना तेल डाले दीपक तो जल सकता नहीं, अगर उसके अंदर बत्ती भी होगी तो वो जल सकता नहीं है बिना तेल के, जब तक तेल नहीं होगा। ऐसी हमें सफलता नहीं मिल सकती बिना कर्म के। तो उसने कवि ने कर्म को तेल का रूप दिया है। दीपक रूपी भाग्य जल सकता नहीं, जैसे तेल डलने से दीपक जल उठता है, उसी प्रकार अगर हम कर्म करेंगे तो हमारा भाग्य, जो हमारा जो हमारा भाग्य है वो जल उठेगा। मतलब वही तेल को, कर्म को तेल और दीपक को भाग्य का रूप दिया है, ठीक है। जल सकता नहीं, जिस प्रकार तेल के बिना दीपक नहीं जल सकता, उसी प्रकार कर्म के बिना भाग्य नहीं जल सकता, ठीक है। अब दूसरा उदाहरण उसने क्या दिया है, सांचे के बिना मूर्ति तैयार नहीं हो सकती। सांचा यानी मैंने बताया जो आकार है उसका पहले एक ढांचा तैयार करता है मूर्तिकार, फिर उसमें मूर्ति ढा मूर्ति को ढाल कर एक मूर्ति तैयार करता है सुंदर। तो वही सांचे के बिना मूर्ति तैयार नहीं हो सकती, उसे बिना उसे बनाने में काफी समय और मेहनत लगती है। उसी प्रकार कर्म के बिना सफलता प्राप्त नहीं हो सकती। जैसे एक मूर्तिकार को एक पहले ढांचा बनाना पड़ता है, फिर मूर्ति बनानी पड़ती है, उसके लिए उसने कर्म करा और परिश्रम करा, मेहनत करी, जब जाके उसकी एक मूर्ति तैयार हुई। उसी प्रकार जैसे अगर हम कर्म करेंगे तो जब जब भी हमें अपनी लक्ष्य में प्राप्ति होगी, सफलता प्राप्त होगी हमें। तो इसका जो हमारा फर्स्ट हो गया हमारा एक भाव सौंदर्य, एक था हमारा शिल्प सौंदर्य। तो शिल्प सौंदर्य क्या है इसका हमें बताना है कौन सी कविता से लिया गया है। तो ये कविता का नाम लिखा है यहाँ पे आह्वान, ये हमारी आह्वान कविता से लिया गया है। कवि का नाम क्या है, मैथिली शरण गुप्त। और जो हमें इसके अंदर अलंकार बताने, अलंकार और इसके अंदर रस वगैरह ये सब बताने होते हैं हमें शिल्प सौंदर्य के अंदर। तो जो करम तेल बिना कभी विधि दीपक जल सकता नहीं, इस पंक्ति इस पंक्ति में हमारा रूपक अलंकार है, क्योंकि यहाँ पे करम को तेल का रूप दे दिया है। मैंने बताया ना जिसमें उपमा और उपमेय में कोई भेद नहीं रहता, वहाँ हमारा रूपक अलंकार लगता है। अगर तेल को करम का रूप देते तो वहाँ पे हमारा मानवीय अलंकार होता, लेकिन जब करम को तेल का रूप दे दिया गया वहाँ पे हमारा रूपक अलंकार लगेगा। जिसकी शैली है वो उत्साह शैली है, मतलब लोगों के अंदर उत्साह, जो उदास और निराश और हताश बैठे हुए हैं, जो कोई कर्म नहीं करे, उनके अंदर उत्साह लाने के लिए ये कविता लिखी गई थी। ये उसी थर्ड क्वेश्चन का ये सेकंड पार्ट है, मतलब ये आपके अथवा में आता है, आप वो वाला भी कर सकते हो या ये वाला भी कर सकते हो, तो आपको एक करना है, लेकिन मैं आपको दोनों सॉल्व करवा रही हूँ। तो इसके अंदर भी, इसका भी हमें काव्य सौंदर्य ही करना है उसी तरह जैसे हमने पहले वाला सॉल्व करा था। तो पहले ये काव्यांश पढ़ लेते हैं, क्या लाइन है। सुना है कभी रात के सन्नाटे में अंधेरे से अंधेरे से मुंह ढांपे किस कदर रोती है नदियां। ये हमारा कौन से पार्ट से लिया गया है? ये हमारा बूढ़ी पृथ्वी से लिया गया है, बूढ़ी पृथ्वी का दुख। इस घाट अपने कपड़े और मवेशी धोते, सोचे हैं कभी कि उस घाट पी रहा होगा प्यासा पानी, या कोई स्त्री चढ़ा रही होगी किसी देवता को, यानी कोई पानी जैसे देवता को चढ़ाते हैं ना, उस तरीके से। तो इसका हम पहले करते हैं भाव सौंदर्य क्या है, इस पंक्तियों में क्या बताया गया है। तो इस पंक्ति में हमें क्या बताया गया, इन पंक्तियों में कवि कावित्री ने नदी की प्रदूषण को प्रकट करा है। नदी का प्रदूषण कैसे, जैसे वहां पे लिखा था कि उस और धो रहा होगा मवेशी, मवेशी का मतलब होता है पालतू जानवर पालने वाला। जो पालतू जानवर होते हैं उनको जैसे आपने देखा होगा गांव वगैरह में वो नहलाते हैं नदियों में जाके, एक और स्त्री कपड़े धो रही होती है, कोई अपने मवेशी यानी पालतू जानवरों को वहाँ पे नहला रहे होते हैं, वही होते हैं मवेशी। तो वो एक हमारा क्या हो गया, हमारा प्राकृतिक प्रदूषण है, जल प्रदूषण कह सकते हैं हम इसको ना, वो हमारा जल प्रदूषण है। तो एक प्रदूषण प्रकट किया है। वह कहती है जैसे एक दुखी मनुष्य अकेले में सिसक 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 के रोता है, जैसे कोई किसी को अंदर से दर्द होता है तो वो चुपके से बैठ के अकेले में रोता है ना सिसक सिसक के, तो उसी प्रकार उसने क्या बताया, नदी भी सिसक सिसक के रो रही है, अंधेरे में, गुप्त अंधेरे में अकेले रो रही है वो। उसी प्रकार एक गंदी नदी भी अंधेरे में मुंह ढांप कर रोती है। वह यहाँ कावित्री ने मानवीय कर अलंकार करा है। क्यों करा है? क्योंकि नदी को एक इंसान का रूप दे दिया उसने, मान मानव का रूप दे दिया, इसलिए वहां पे क्या आ गया, मानवीयकरण अलंकार। ठीक है, क्योंकि नदी को उन्होंने बताया मुंह ढांपे रो रही है, तो वो एक स्त्री के रूप में दिखाया है ना उसको, तो इसलिए वहां पे हमारा मानवीयकरण अलंकार आया है। ये नदी के दो किनारे, दो किनारों की बात की है। एक किनारे पर स्वार्थी व्यक्ति अपने पशु को नदी से नह, नदी में नहला रहा है, अपने गंदे कपड़े धो रहा है।
एक दो किनारे बताए हैं इसके अंदर, तो एक किनारे पे क्या हो रहा है, एक स्त्री अपने कपड़े धो रही है और एक मवेशी अपने पालतू जानवर को नहला रहा है। और दूसरी किनारे पे क्या बताया देखते हैं, दूसरे किनारे पर एक प्यासा पानी पी रहा है, नदी में से पानी पीते हैं तो एक प्यासा क्या पी रहा है, पानी पी रहा है। एक स्त्री देवता को जल चढ़ा रही होगी और पा, और पानी पीने के लिए पानी पीने के लिए साफ और जल स्वच्छ जरूरी होता है। हम गंदा पानी तो कभी भी नहीं पीते, हमेशा हमें क्या चाहिए, हमें एक साफ और स्वच्छ पानी की ज़रूरत होती है ताकि हमें कोई भी बीमारी वगैरह ना लगे। और कभी भी हम किसी देवता को भी जल चढ़ाते हैं तो उसको भी हम कभी गंदा पानी तो नहीं चढ़ा सकते, हमेशा हमें क्या करना चाहिए, एक साफ और स्वच्छ पानी की ज़रूरत होती है। तो ये कभी हम सोचते नहीं है कि अगर हम यहाँ पे गंदगी कर रहे हैं तो उस ओर के जो लोग हैं वो कुछ और कर रहे होंगे। जैसे कि इसमें बताया कवित्री ने, एक और तो वहाँ पे वो मवेशी अपने जानवरों को, पालतू जानवर को नहला रहा है और एक औरत, एक स्त्री वहाँ पे कपड़े धो रही है। और एक और क्या हो रहा है, एक प्यासा पानी पी रहा है, अपनी प्यास बुझा रहा है, वो भी वो गंदे पानी से, तो उसको पता ही नहीं है। और एक और, और क्या हो रहा है वहाँ पे, एक स्त्री देवता को जल, जल चढ़ा रही है और देवता को भला कोई गंदा जल कैसे चढ़ा सकता है, उन्हें पवित्र जल चढ़ाया जाता है। इसलिए हमें अपने फायदे के लिए प्राकृतिक संसाधनों का हनन, हनन यानी उसका ह्रास करना या फिर उससे नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। अब इसका शिल्प सौंदर्य क्या है, ये कौन सी कविता से लिया गया है, जैसे मैंने आपको पहले ही बता दिया, जैसे हमारी बूढ़ी पृथ्वी के दुख से लिया गया है ये। और इसकी कवयित्री कौन है, निर्मला पुतुल। अलंकार इसके अंदर मानवीय अलंकार जैसे नदी का हो गया, एक स्त्री के रूप में दिखाया गया है, इसका प्रयोग करा गया है। भावों के अनुकूल भाषा का प्रकट है, भावों के अनुकूल प्रश्न मतलब भावों के अनुकूल प्रयोग किया गया, मतलब जो हम पढ़ने से हमें साइंस से समझ आ जा रहा है। ये शैली कौन सी है इसके अंदर, ये कविता लिखा है, कविता की शैली प्रश्न शैली है, क्योंकि यहाँ पे कवि कवित्री ने काफी प्रश्न पूछे हैं कि ये क्या हो सकता है, ऐसा तुमने सोचा है, तो यहाँ पे कवित्री क्या कर रही है, हर में प्रश्न पूछ रही है वो, तो ये शैली क्या है इसकी, प्रश्न शैली है। तो ये हमारा फोर्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं तीन के उत्तर देने हैं हमें। यहाँ उत्तर आपको फोर्थ क्वेश्चन में सिर्फ तीन के देने होंगे, लेकिन मैं आपको सारे करवाऊंगी, तो उसको अपने शब्दों में लिखना है। तो फर्स्ट क्या है हमें, कबीर के अनुसार हमें अपने स्वभाव को निर्मल बनाने के लिए क्या करना चाहिए। निर्मल यानी साफ और सुथरा बनाने के लिए हमें क्या कदम उठाने चाहिए, तो ये हमारे कबीर के दोहे से लिया गया है ये। तो हमें अपने निर्मल और साफ बनाने के लिए क्या कदम उठाने चाहिए, तो इसका आंसर क्या है हमारा, कबीर के अनुसार हमें अपने स्वभाव को निर्मल, निर्मल यानी साफ बनाने के लिए निंदा करने वालों को, को लोगों को साथ रहना चाहिए।
जो हमारी निंदा करते हैं, जैसे कि आपने ज़्यादा देखा होगा, जो हमारी कभी बुराइयां बताते हैं, जो हमारी गलतियां हैं उसको हमें, कोई हमें बताता है तो हम इससे क्या करते हैं, हम उससे दूर रहने लग जाते हैं, क्योंकि हमें डर लगने लग जाता है कि हमारी गलतियां बता रहा है सब, सबके सामने। लेकिन हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। कवि हैं कबीर, उन्होंने बताया जो हमारी निंदा करते हैं उन्हें हमें हमेशा अपने पास रखना चाहिए। पास क्यों रखना चाहिए? क्योंकि जो हमारी निंदा कर रहे हैं उससे हमें अपने गलतियों का पता चल रहा है। हम उसे नेगेटिव ना लेकर उसे पॉजिटिव वे में लेंगे तो हम अपने स्वभाव को क्या बना सकते हैं, निर्मल और साफ बना सकते हैं। जो हमारी गलतियां उसे हम हटा के अपने अच्छाइयों को अपने अंदर ला सकते हैं। तो इसका आंसर ये है, कभी लोगों को साथ रहने के लिए कहा है, किन लोगों को जो निंदा करते हैं उन लोगों को साथ रखने के लिए कहा है। वह हमारी गलतियों और बुराइयों को बता, बता सकें जिससे हमारा व्यवहार स्वच्छ हो जाए, मतलब साफ हो जाए और निर्मल बन जाए। वो हमारी गलतियां बताएंगे तो हम उसके अंदर सुधार लाएंगे, ना कि उनको दूर करें। हम जो हमारी निंदा यानी जो हमारी बुराइयाँ बता रहे हैं, जो हमारी आलोचना कर रहे हैं, उनको हमें दूर ना रख के हमें उन्हें पास रखना चाहिए ताकि वो हमारी बुराइयाँ बताएं और उन बुराइयों को नेगेटिव वे में नहीं लेना है। तो इसी का सेकंड पार्ट क्या है फोर्थ का, क्या आज़ादी का संबंध कर्म से है? क्या आज़ादी का संबंध कर्म से है? यदि हाँ तो कैसे, अगर है तो कैसे है? आज़ादी कविता के आधार पर स्पष्ट कीजिए। जो हमारी आज़ादी कविता है उसके आधार पर हमें बताना है क्या जो कर्म है वो उसका संबंध आज़ादी से है। तो इसका आंसर है हाँ, क्योंकि जब तक हम कोई भी काम नहीं, जैसे कि हमारी भारत की आज़ादी के लिए अगर लोगों ने परिश्रम नहीं किया होता, अगर कर्म ही नहीं किया होता तो क्या हम आज़ाद होते? नहीं। सब लोग अपने भाग्य के भरोसे बैठ के ही रहते कि हाँ होना होगा, आज़ाद तो हो जाएंगे, तो ऐसे तो हम कभी आज़ाद ही नहीं हो पाते। इसलिए कर्म करना ज़रूरी है, जब भी हमें किसी लक्ष्य या आ, उसमें लक्ष्य में हमें सफलता मिलेगी। तो इसका आंसर क्या है, आज़ादी का संबंध कर्म से उसी प्रकार है जिस प्रकार एक किसान कड़ी मेहनत, धूप, बारिश, सर्दी सहन करके बाद में खे, खेत में फसल लहरती है। किसान क्या करता है, हमें सर्दी, गर्मी, बारिश सब मौसम में वो कड़ी मेहनत करके एक अपनी खेतों में एक लहराती हुई फसल उगाता है। तो उसी प्रकार जैसे कि अगर हम अपनी मेहनत से अगर हम कर्म करेंगे तो हमें भी सफलता मिलेगी किसी भी काम में, चाहे कोई सा भी काम हो, चाहे आज़ादी हो या हमें किसी एग्ज़ाम को क्लियर करना हो, जब तक हम परिश्रम नहीं करेंगे हमें किसी चीज़ में सफलता नहीं मिलेगी, है ना। तो उसमें जब वो मेहनत करने के बाद क्या उसकी फसल लहराती है, जो उस फसल को काटने का अधिकारी केवल किसान को मिलता है। जो उसकी फसल जो होती है वो काटने का अधिकार सिर्फ किसको होता है, सिर्फ उस, उस किसान को होता है। अर्थात रोटी भी उसी को मिलनी चाहिए जो मेहनत करता है।
जो मेहनत करता है उसी को सफलता मिलनी चाहिए, या जो आ, काम कर रहा है, जो उसने किसान ने फसल उगाई तो उसी को रोटी मिलनी चाहिए ना, यानी जिसने जो बैठ के आराम से देख रहा था फसल हो जाएगी, खराब हो कुछ भी हो, उसे रोटी नहीं मिलनी चाहिए। जिसने मेहनत करी है अपने खेत में और उसमें अंदर अपना परिश्रम लगाया है, उसको मतलब कि मिलनी चाहिए रोटी। तो यहाँ पे कवि यही कह रहे हैं, उस जो मेहनत कर रहा है उसे मिलनी चाहिए रोटी, अर्थात कर्म ही आज़ादी है और परिश्रम का उचित फल प्राप्त करना ही आज़ादी है। जब हम परिश्रम करेंगे जब ही जाके हमें आज़ादी मिल सकती है। उसी का हमारा थर्ड क्या है, चंद्र ग्रहणा से लौटती बेर कविता के आधार पर बताइए कि सरसों सरसों हो गई सबसे सयानी। सयानी का मतलब क्या होता है, ज़्यादा ये लड़कियों के लिए वर्ड यूज़ करा जाता है, सयानी हो गई है मतलब कि समझदार हो गई है, चतुर हो गई है, वो सब चीज़ समझ सकती है। तो जो कवि ने चंद्र ग्रहण से लौटती बेर कविता में ये बताया है कि जो सरसों है वो चतुर और समझदार हो गई, मतलब सयानी हो गई है। सयानी क्यों हो गई है हमें ये बताना है, क्योंकि जब सरसों पक जाती है तो उसको पीले पीले फूल हो जाते हैं। सरसों के खेत देखेंगे बिल्कुल पीला पीला पूरे खेतों में दिखता है, तो वो पक चुकी है। तो यहाँ पे यही कहते हैं चंद्र ग्रहण से लौटती बेर कविता में कवि ने सरसों को सयानी इसलिए कहा है क्योंकि वह क्या हो गई है, समझदार और चतुर हो गई है, वो हर चीज को समझ सकती है और वो सही से काम कर सकती है, अर्थात सरसों पूरी तरह पक चुकी है। मतलब यहाँ पे भी हम सब कह सकते हैं यहाँ पे मानवीय अलंकार कहा गया है, किया गया है ये, क्योंकि यहाँ पे सरसों को एक स्त्री का रूप दिया है, एक लड़की का रूप दिया है, है ना। तो सरसों पूरी तरह पक चुकी है और उसमें पीले फूल आ गए हैं। पूरे आपने सरसों का खेत देखो उसमें पूरे पूरे पीले पीले फूल आ जाते हैं। तो फूल आने का मतलब क्या हो गया, वो पक चुकी है, मतलब वो सयानी हो गया, अब उसे हम काट सकते हैं उस फसल को। अब इसका लास्ट हमारा क्या है, उनको प्रणाम कविता में कवि ने किन लोगों के प्रति आदर का भाव प्रकट किया है। जो उनको उनको प्रणाम कविता है उसमें कवि ने किन के लिए आदर का भाव प्रकट किया है। हमने इस क्वेश्चन हमने ऊपर भी पढ़ा था कि इस इस कविता का हमें मूल भाव बताना था, तो इसमें हम वही लिख सकते हैं। जैसे कि मूल भाव क्या है, सिर्फ हमें उनको ही सम्मान या उनको ही प्रणाम नहीं करना चाहिए जिनको सफलता प्राप्त हो गई है, उनको भी हमें प्रणाम करना चाहिए जिसने प्रयत्न किया है, जिसने प्रयास किया है अपने किसी भी लक्ष्य को प्राप्ति के लिए। उनको प्रणाम कविता में कवि ने उन लोगों के प्रति आदर का भाव प्रकट किया है जो अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए मेहनत तो करते हैं, किंतु किसी कारणवश, किसी भी संसाधन की कमी होने के कारण, किसी भी कारणवश हो सकता है, किसी कारणवश वे अपने लक्ष्य में प्राप्त नहीं, अपने लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर पाते हैं। तो संसाधन की कमी होने के कारण या किसी भी वजह से हर कोई तो जीत नहीं सकता, जीता तो एक ही है, तो किसी वजह से वो अपने लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर पाते हैं, तो हमें उनको भी मतलब कि प्रणाम करना चाहिए। कवि का ऐसा मानना है, क्योंकि उसने वो आलस्य से बैठ के, वो बैठा हुआ नहीं है आलस्य से भर के, उसने परिश्रम करा है, उसने कर्म करा है, तो कर्म करने वाले हर इंसान को हमें प्रणाम करना चाहिए, कवि का ऐसा मानना है। आज हमने ये सारे क्वेश्चन करे हैं, इसके आगे के पार्ट आपको आगे की वीडियो में मिल जाएंगे। अगर आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना। आगे के क्वेश्चन हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। तो थैंक यू सो मच.